क्या आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में कुछ इस प्रकार का प्रॉब्लम आ रहा है जिसमें आप जीमेल को login नहीं कर पा रहे हो? Gmail login करते ही paused में चला जाता है। दोस्तों, आपने बहुत सारा वीडियो देखा होगा जिसमें बताया गया है कि क्रोम ब्राउज़र का सेटिंग्स को चेंज कर लो और Gmail login हो जाएगा, लेकिन किसी का जीमेल अब तक login नहीं हो पा रहा, शायद आपका भी नहीं हो रहा हो, paused में चला जाता है सेटिंग्स को चेंज करने के बावजूद भी। तो टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे login कर सकते हैं। कोई सेटिंग्स वगैरह चेंज नहीं करना है, बिल्कुल आसानी से login कर पाओगे। मैं जो तरीका बताने वाला हूँ, बस आपको वीडियो को अंतिम तक देखना है और इसकी बिल्कुल भी नहीं करना है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि मैं आप तक इस तरह का वीडियो पहुंचा सकूं। तो आपको ले चलते हैं स्क्रीन पर। सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर एक कीवर्ड सर्च करना है, डाउनलोड गूगल क्रोम, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। वेबसाइट खुल करके आ जाएगा। सबसे ऊपर वाला वेबसाइट पर क्लिक कर देना है और आपके सामने डाउनलोड क्रोम का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। आपके इंटरनेट के हिसाब से डाउनलोड हो जाएगा। जब डाउनलोड हो जाए तो पहले चेक कर लीजिएगा कि आपने जो अभी ब्राउज़र डाउनलोड किया वो कौन सा फाइल में सेफ है। सॉरी, यहाँ पर क्लिक हो गया, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। मेरा यहाँ डाउनलोड पर सेफ आप देख सकते हो, ठीक है, क्योंकि हम लोग अभी गूगल क्रोम को अनइंस्टॉल करने वाले हैं। आप डायरेक्ट अनइंस्टॉल मत कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट अनइंस्टॉल कर लोगे तो बाद में इंस्टॉल करने में दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि इसका प्रोसेस है अनइंस्टॉल करने का, ठीक है। और आपके क्रोम ब्राउज़र में डाटा वगैरह है तो उसको भी सेव कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र पे आना है और यहाँ पर थ्री डॉट्स जो है इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद बुक मार्क एंड लिस्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आकर के आपको बुक मार्क मैनेजर पर क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और एक्सपोर्ट बुक मार्क पर क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद आप यहाँ से सेव कर सकते हो क्रोम ब्राउज़र का डाटा को, ठीक है। तो मैं यहाँ डेस्कटॉप पर सेव करना चाहूँगा। यहाँ मैं डाटा नाम से सेव कर लेता हूँ एक फ़ाइल, जो क्रोम ब्राउज़र में जो डाटा वगैरह है वो मेरा सेव हो जाएगा। सॉरी, इस नाम से पहले से फाइल बना हुआ है, यानी मैं सेव करके रखा हूँ पहले से, तो आप सेव कर लीजिएगा। अब आपको विंडो पर क्लिक करना है और यहाँ पर सर्च करना है कंट्रोल पैनल, ठीक है, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। बहुत सारा जो वेबसाइट वगैरह है, सॉरी, आपके सिस्टम में जो भी फीचर्स है वो सब आ जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है अनइंस्टॉल प्रोग्राम, ठीक है, अनइंस्टॉल प्रोग्राम सर्च कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, प्रोग्राम्स एंड फ्यूचर्स, और नीचे आप देख सकते हैं अनइंस्टॉल प्रोग्राम है, इस पर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारा सॉफ्टवेयर खुल करके आ जाएगा। आपको गूगल क्रोम सर्च करना है, मतलब गूगल क्रोम को सिलेक्ट करना है। माउस का राइट साइड क्लिक कीजिएगा और अनइंस्टॉल पर क्लिक कर दीजिएगा आपका, और यहाँ पर यस पर क्लिक कर दीजिएगा, अनइंस्टॉल हो जाएगा। सॉरी, ये अनइंस्टॉल नहीं हुआ, इसलिए कि यहाँ देखिए आप क्रोम खुला हुआ है, यानी जो भी आप ब्राउज़र को, क्रोम ब्राउज़र को अगर आप डिलीट करना चाहते हैं, अनइंस्टॉल करना चाहते हैं, तो वो कहीं भी खुला हुआ नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब माउस का राइट साइड क्लिक करेंगे और इंस्टॉल पर क्लिक करना है, फिर यस पर क्लिक कर देना है। आप फाइनली देख सकते हो अनइंस्टॉल का ऑप्शन आ चुका है, मैं इस पर क्लिक कर दिया और आप अनइंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। मेरा क्रोम ब्राउज़र यहाँ से अनइंस्टॉल हो चुका है। अब आपको वो फाइल इंस्टॉल करना है जो आपने क्रोम ब्राउज़र से डाउनलोड किया था, ठीक है। तो इसके लिए आपको फ़ाइल पर आ जाना है और आपने जहाँ भी वो ब्राउज़र को रखा था डाउनलोड करके वहाँ चला जाना है और उस पर दो बार क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ ऑप्शन आ जाएगा इस तरह का, आपको यस पर क्लिक करना है। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ इंस्टॉल होना शुरू हो चुका है। धीरे धीरे थोड़ा टाइम लेगा, वो इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तो मैं वेट कर लेता हूँ थोड़ा। गाइस फाइनली आप देख सकते हो मैंने जो अभी ब्राउज़र डाउनलोड किया था वो इंस्टॉल हो करके स्क्रीन पर आ चुका है। अब दोबारा इस पर अपना Gmail login करेंगे, फिर देखेंगे कि ये वाला पाउच जो ऑप्शन है ये हटता है कि नहीं हटता है। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हो कि मेरा Gmail login हो चुका है मेरा पीसी में, जो मेरा लैपटॉप है उसमें लॉगिन हो चुका है, कोई पासवर्ड का ऑप्शन नहीं है, हट चुका है। तो मैं एक सीन आपको नहीं दिखा पाया जिसमें कि मैंने पीसी को रीस्टार्ट किया था, ठीक है। आप जैसे ही गूगल क्रोम ब्राउज़र को इंस्टॉल करोगे तो उसके बाद पीसी को रीस्टार्ट कर लेना है, फिर लॉगिन करना है। अगर इसके बावजूद भी लॉगिन नहीं होता है तो आपको एक काम और करना है कि आपका जो जीमेल है उसका पासवर्ड चेंज कर लेना है, उसके बाद पीसी को रीस्टार्ट फिर से करना है और लॉगिन करना है, तो हंड्रेड परसेंटेज लॉगिन हो जाएगा।
I hope कि आपके लिए यह वीडियो बहुत ही यूज़फुल हुआ होगा और आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आपके पास इसी तरह का कोई और भी प्रॉब्लम है जो आपसे सोल्व नहीं हो पा रहा है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी था, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।